अच्छा, किराए पे रहते हो आप। तो अम्मा घर में कोई बच्चा वच्चा नहीं है?
है तो बच्चा सो बेटा वो तुम जब तुम आओ खर्चा ना चले तो हमें कहाँ से खबा हो। माँ बाप तो दस पाल ले है, अकेले बच्चा नहीं पाल सकते यार।
कितने बेटे हैं आपके?
दो हैं बेटा, एक तो तना पागल है।
अच्छा,
हाँ ऐसा ही है, कम दिमाग को है, क्या करें, मैं उसी के साथ रहती हूँ।
तो कितने कमा लेते हो अम्मा एक दिन में?
अब जो नहीं है हमें कछु कब कार्य आओ काम से यही में लगा ले, कछु तुम लोग मदद कर देते हो सो है, और क्या है।
हम्म हम्म बाबूजी आपकी उम्र कितनी है?
साठ साल हो गए
वही साठ साठ करीबन।
कितना आंटी जी कितना मतलब तकलीफ तो होती होगी यहाँ पड़े रहते हो आप?
तो बेटा अब क्या करें, क्या खा खाए के लाने तो करनी पड़े है
तो बेटा इतना तो दो लोगों को तो खिला सकता है ना आंटी?
नहीं, वो ऐसा ही है।
बेटा। करें बे अपना पेट पालने वही बहुत है,
हम्म
मजदूरी लगती नहीं है तो क्या करें बताओ। और कौन जो काम पे जाता है तब पैसा भी नहीं मिलते हैं, क्या करें अब भाई।
हम्म
वो तो जैसे बने सो तो पेट पाल ले है।
तो यही बस हजार पाँच सौ रुपये का आपने सामान रखा हुआ है
अब आज लगाई, नहीं तो हम तो बैठ ही रहे।
जी। अच्छा, दो तीन दिन से ऐसी है, तो फिर पैसा कहाँ से आ रहा है, खर्चा वगैरह?
हाँ
अब खर्चा कभी लड़का को लग गो के कभी बहू को लग गो तो अपनी लगा लेना कि माँ लोटा पलटी करती रहती है।
तो मतलब बेटा बहू आप आप दोनों खुद कमाते हो खुद खाते हो?
नहीं बे कमाते हैं सो खाते हैं, हम कमाते तब भी खाते हैं, क्या करें अब।
हम्म
ऐसा तो है नहीं है बेटा के हम खा ले और तुम्हें भूखो बैठो रहन दें, ऐसा तो देखो करो नहीं जात।
हम्म हाँ हाँ।
हाँ।
तो मतलब अभी भी उम्र के इस पड़ाव में भी साठ पैंसठ साल की उम्र में भी आप कमा के खिला रहे बच्चों को।
क्या करें बेटा, तो अब कहाँ से बताओ, तुमसे मांगे उनसे मांगे तो एक दिन दे दो, दो दिन दे दो, तीस दिन तो बेटा करनी पड़े है, अपना उन्ना है कपड़ा है, क्या करे तो
ये कितना सामान है आपका सारा?
अब बेटा यही लोट।
देख लो ना कितना सामान है,
<laughs>
वही हजार डेढ़ वही हजार डेढ़ हजार का सामान होगा
कहाँ से आओ कमाई है।
जी। अच्छा, हजार हजार डेढ़ हजार से भी कम है।
वह वही हजार।
ये हमारा भारत है और अक्सर ऐसी जो खबरें हैं वो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं दिखाता। तो हमने कोशिश की है, एक मुहिम चलाई है कि ऐसे लोगों से मिला जाए, ऐसे लोगों की मदद की जाए और जो वास्तव में हकीकत है वो कुछ हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आंटी जी,
हाँ।
मैं भी आपका बेटा ही हूँ।
अच्छा बेटा।
इसमें कुछ पैसा है,
अच्छा। पैसा पैसा है?
ठीक है? हाँ, इसमें पैसा है,
कितने है बेटा?
खोल के देखो कितने।
<laughs> देखो पन्नी से बेटा तो भलो रहा भगवान बेटा, तब हम भगवान खूब तुम दूध कर करो बेटा।
ठीक है बाबूजी, तो कुछ थोड़ा सा पैसा है, थोड़ा सा आप सामान ले लीजिएगा अपना, ठीक है ना?
नहीं नहीं ठीक ठीक।
धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आप ऐसे लोगों की मदद कर सकते हैं, ऐसे लोगों को आके पूछ सकते हैं कि वो किस हाल में अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। एक बच्चा है, दो बेटे हैं, एक का दिमाग कम है और एक का काम नहीं लगा है। तो हमने थोड़ी सी मदद की है, कुछ पैसा दिया है। इस पैसे से कम से कम ये अपना इस दुकान को बढ़ा सकते हैं और बढ़ाने के बाद में अपने व्यापार को बढ़ा सकते हैं, जिससे इनकी ज़िंदगी बेहतर बन सके। बहुत बहुत शुक्रिया।